वायू सेना अपनी युद्धक की तैयारियों को परकने के लिए पोकरण के रण में बड़ा युद्धा भ्यास कर रही है। वायू सेना की तरकश में शामिल तमाम रणवीर अपना दमखम दिखा रहे हैं। तेजस, प्रिचन्ड और ध्रूव से लेकर आकास और समर जैसे विद्ध्वन सा खथियार आतनिर्वर भारत की ताकत दुनिया को दिखा रहे हैं। आत्म निर्भर भारत की उलान ठर्रा उठा सारा जहान। वायू शक्ति का दम चीन पाकिस्तान बेदम तुफानी रफ्तार अचूक निशाना और विद्ध्वन सक प्रहार दुश्मनों को ठर्रा देने वाली ये तस्वीरे हिंदुस्तान की अतुल्य ताकत की गवाही दे रही हैं। आस्मान में गरस्ते लड़ा को विमान हिंदुस्तान के दुश्मनों को आखरी चेतावनी दे रहे हैं। कि कभी भी किसी भी समय भारत की तरफ आखे भी टिड़ी की तो उसकी खैर नहीं। हिंद के शूरवीर देश के दुश्मनों को खाक में मिलाने नेस्तिनाबूत करने के लिए पूरी तरह से तयार हैं। भारत्य वायू सेना अपना वायू एक्ससाइस कर रही है जिसमें लगभग 122 विमान यहां पे भाग ले रहे हैं। इसी के साथ-साथ यहां पे पहली बार रफाल को उड़ाया गया है और उसकी शमता को दर्शाया गया है। इस विमान में अगर आप देखें तो इसको फ्रांस से डसॉल से खरीदा गया है जो हाल ही में हिंदुस्तानी वायू सेना के बेड़े में शामिल हुआ है। इसी के साथ-साथ चिनूख हेलिकॉप्टर अपनी शक्ती दिखाते हुए यहां पे 155 mm हावजर्ज जो तोफ होते हैं उनको एक जगा से दूसरी जगा रिलोकेट करने के लिए किस तरीके से हवाई मान से लेके आया जा सकता है उसको भी दर्शा रहे थे और इसके साथ-सा आस्मान में वायुसेना की तमाम नए सिकंद्रों ने जब हवा में परवाज भरी तो दोस्त से लेकर दुश्मन तर हिंदुस्तान के शक्तिमानों की ताकस से रश करने लगे वायुसेना के महायोधाओ ने जब शक्ति प्रदर्शन किया तो आस्मान गरज उठा और उसकी थमक से पाकिस्तान की राजधाने इसलामाबास से लेकर चीन की राजधाने बीजिंग तक धर्ती थर्रा उठी पोकरण के रण में अपनी तैयारियों को परखने उत्रे वायुसेना के रणवीरों ने अदम्य साहस समरपन और देशभक्ती का ऐसा उधारण पेश किया जिसे देखकर हर हिंदुस्तानी का सीना गर्व से चोड़ा हो गया हर बार के तरह वायुशक्ति उधभ्यास में आस्मानी योधाओं ने दिन और रात में संचालित की जाने वाली आकरामत और रक्षात्मक्षंताओं का शांदार प्रदर्शन किया तब का रेगिस्तान हो या फिर बरफीला पहाड वायुशक्ति अभ्यास में हर मौसम हर हालात में दुश्मन को ढून निकालने से लेकर उसे खाक में बिलाने की सटी एक तैयारी दुनिया ने देखी इस सबसे बड़े युद्ध ब्यास में वायुसेन के तमाम वायुवीर योद्धा शामिल हुए